नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel FUN study में आपका स्वागत है। आज की वीडियोज में हम लेकर के आए हैं रस का अस्थाई भाव। रस पढ़ चुके थे, रस किसे कहते हैं और किसने किस कितने रस बताए हैं। आज है रस एवं उसके अस्थाई भाव। कह रहा अस्थाई भाव का मतलब होता है प्रधान भाव। अस्थाई मतलब जो बहुत लंबे समय तक, चिरकाल तक क्या रहे, हमारे हृदय में बना का बना रहे, उसे हम अस्थाई भाव कहते हैं और इसका मतलब होता है प्रधान भाव। अस्थाई भाव मानव में, मन में, बीज रूप में है, चिरकाल तक अचंचल होकर निवास करते हैं। अचंचल होने का मतलब इधर उधर भटकते नहीं हैं और ये संस्कार या भावना के घोतक हैं। कह रहा अस्थाई भाव की परिपक्व अवस्था को ही रस कहते हैं। परिपक्व अवस्था मतलब बहुत ज़्यादा पक जाना, बहुत परिपक्व मतलब बड़ा हो जाना। और अस्थाई भाव को संचारी भाव का मित्र भी कहते हैं। ये क्वेश्चन आ सकता है। फिर कह रहा है भरत मुनि के नाट्य शास्त्र के अनुसार रसों की संख्या आठ है, क्योंकि भरत मुनि शांत रस को नहीं मानते, किंतु अधिकतर आचार्य रसों की संख्या नौ मानते हैं। क्योंकि मूल रस नौ है, अतः नौ ही अस्थाई भाव भी हैं। फिर कह रहा आचार्य भावन ने, आचार्य बावन ने अस्थाई भाव को रस की आत्मा कहा है। अब ये क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, बहुत इंपॉर्टेंट है कि रस की आत्मा किसको कहा जाता है, तो रस की आत्मा अस्थाई भाव को कहा जाता है। और मतीराम ने संयोग श्रृंगार को रस का राजा माना है, अर्थात रसों का राजा श्रृंगार रस को, और रसों की रानी भी वियोग श्रृंगार को। तो ये चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट कर लेना, ये बॉक्स वाला चीज़ ये बहुत पूछा जा सकता है। <clears throat> फिर कह रहा है जब श्रृंगार रस को रसराज या रसपति कहते हैं, मतलब पूरे श्रृंगार रस को हम क्या कहते हैं, रसराज या रस का पति। बाद में श्रृंगार रस के अंतर्गत दो रस, वात्सल रस और भक्ति रस और आ जाते हैं। अब हम जानेंगे कि कौन से रस का अस्थाई भाव क्या है। तो सबसे पहले अब देखो तो हमारे यहाँ इलेवन है, कितने हैं, इलेवन रस हैं, जिसमें से दो क्या हैं हमारे बाद में लाए गए हैं, बाकी मूलतः नौ सर हैं। तो कह रहा है रस श्रृंगार रस, अगर श्रृंगार में अब क्या होता है, संयोग होता है, वियोग होता है, तो अब संयोग में रति होगा, रति मतलब प्रेम। अब उससे क्या होगा, प्रेम अधिक होगा तो वो होगा, अधिक प्रेम से दुख होगा तो करुण वो हो जाएगा वियोग श्रृंगार। फिर कह रहा है करुण, अब करुण मतलब क्या होता है, रोना। और शोक, जब किसी को दुख होता है तभी तो वो रोता है।
तो ऐसा हो जाएगा करुण रस का शोक। अगर किसी के अंदर वीर, वीर चीज़ों को देख करके उसके अंदर क्या आ जाता है, उत्साह बहुत आ जाता है। कभी देखो मूवी चल रही हो, हीरो मार रहा हो तो अपने लंगर अंदर भी आ जाता है कि लाओ मैं भी गुंडे को क्या करूँ, मारूं। या कभी महाराणा प्रताप का नाम सुनते ही हमारे जो रोंगटे होते हैं वो खड़े हो जाते हैं। भगत सिंह का नाम सुनते ही एक बार मर मिटने की देश के लिए अभिलाषा आती है। चंद्रशेखर आज़ाद का नाम सुनते ही हम अपने आप को भूल जाते हैं। तो ये क्या है, ये सब उत्साह है, हमारे अंदर एक उत्साह आ जाता है। हास्य रस, अगर कोई हंसने वाली चीज़ देखेंगे तो हास्य आएगा। रौद्र, रौद्र मतलब होता है गुस्सा, गुस्से वाला रूप अगर देखेंगे तो हमें क्या होगा, क्रोध होगा। फिर विवश, विवश मतलब होता है घृणा, घृणा वाली चीज़ें ना। भयानक चीज़ अगर देखेंगे तो डर होगा, अद्भुत चीज़ें देखेंगे तो क्या हो जाएगा, आश्चर्य। शांत रस अगर है तो निर्वेद, मतलब मन के अंदर की शांति। जैसे कभी सुबह सुबह देखो मंदिरों पर क्या कबीरदास के दोहे चलते हैं तो उसको सुन कर के हमें इतनी मतलब निर्वेद बिल्कुल खो जाते हैं। या मंदिर पे कभी जाओ, कितनी भी टेंशन हो, कितनी भी हो, लेकिन वहाँ अगर आरती चल रही हो, अगर पहुँच जाओ तो मन शीतल हो जाता है। और वात्सल रस, किसी छोटे बच्चे का वर्णन किया जाए तो वात्सल रस हो जाता है। और भक्ति रस वही भक्ति रस है, शांत रस और भक्ति रस लगभग एक ही है। और इसमें क्या या और इसमें रति अनुराग, अनुराग मतलब होता है आनंद या प्रेम ना। तो ये चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। <clears throat> अब कह रहा है इस, इसमें हम एक एक को बहुत अच्छे से पढ़ेंगे। तो सबसे पहले इसमें हम पढ़ेंगे श्रृंगार रस को। क्यों पढ़ेंगे? क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो पहले हम इसको क्या पढ़ लें, श्रृंगार रस को पढ़ लिया जाए। क्या पढ़ लिया जाए? श्रृंगार रस को पढ़ लिया जाए। कह रहा श्रृंगार रस, तो श्रृंगार रस को क्या कहते हैं? रसराज या रसपति कहा जाता है। अभी हम लोगों ने पढ़ा। इसकी अगर परिभाषा हमें लिखनी है तो लिखेंगे कि जब नायक नायिका के मन में जब रति नामक अस्थायी भाव जागृत होता है तो वह परिणत होकर श्रृंगार रस हो जाता है। परिणत मतलब मिल करके, इसका स्थायी भाव क्या होता है? रति होता है। लेकिन साधारण भाषा में कहें तो जहाँ पर नायक नायिका के बीच में प्रेम रतिवश में मधुर मिलन का अथवा अलगाव का बोध हो, क्या हो? मधुर मिलन हो या अलगाव हो, तो क्या हो जाएगा? श्रृंगार रस हो जाएगा। श्रृंगार रस के मुख्यतः दो भेद, कौन कौन से? संयोग श्रृंगार, वियोग श्रृंगार। इसको बहुत अच्छे से पढ़ लेना, संयोग श्रृंगार, वियोग श्रृंगार। अब पढ़ेंगे हम संयोग श्रृंगार क्या है। तो जहाँ पर नायक नायिका के संयोग का वर्णन किया जाए या प्रकृति की सुंदरता का वर्णन किया जाए, वहाँ संयोग श्रृंगार होता है।
अब अगर इसकी उदाहरण पूछे तो करा श्रृंगार रस को विभत्स मतलब का विरोधी रस माना जाता है, क्योंकि श्रृंगार रस में क्या होता है, विभत्स में घृणा होती है और इसमें प्रेम होता है। अब इसमें एक उदाहरण है कि बतरस लाल छिलाल की मुरली धरी लुकाए, और सौह करे भोवन हंसे then कहे नट जाए। मतलब इसमें कह रहा है कि श्री कृष्ण <clears throat> गोपियों के सामने क्या करते हैं, अपनी मुरली मांगने के लिए क्या करते हैं, गिड़गिड़ाते हैं, लेकिन वो क्या होती हैं, वो भौहों से हंस देती हैं और उन्हें क्या हो जाता है, वो मतलब विलीन हो जाते हैं, मतलब सब कुछ छोड़ देते हैं। तो यह एक है जय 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 गिरिराज किशोरी, जय महेश चंद्र मुख मुख चंद्र चकोरी। तो ये भी लिख लेना, ये भी उसका है। अब कह रहा है वियोग श्रृंगार क्या हमारा, तो हम वियोग श्रृंगार जानेंगे। क्या जानेंगे? वियोग श्रृंगार। इसमें देखो और देख लो, संयोग श्रृंगार के कुछ उदाहरण हैं। तरन तनुजा तट तमाल तरवर बहु छाए, झके कूल सोपल परसन हित मनो सुहाए। मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। फिर जब पहुंची चपला बीच धार, छिप गया चांदनी का कगार। राम को रूप निहारत जानकी, ज्यों ज्यों लगती है नाव पार, उर्मे उल आलोकित सत विचार। मतलब ये सब का मतलब बहुत अच्छे हैं, क्या है, बहुत अच्छी चीज़ें हैं ये संयोग श्रृंगार का। अगर कुछ नहीं आएगा तो गाना लिख देना संयोग श्रृंगार का कि क्या, अगर ये उदाहरण आपको नहीं याद रहता है परीक्षा में, बोर्ड एग्जाम वाले बच्चों के लिए बता रहा हूँ, तो सॉन्ग हिंदी कोई भी लिखा सकते हो, कोई भी नहीं, संयोग श्रृंगार होना चाहिए। चाहे ये लिख देना कि ना कजरे की धार, ना मोतियों की हार, ना कोई किया श्रृंगार, फिर भी कितनी सुंदर हो, तो ये लिख देना आप लोग। तो आप लोगों ने इसे पढ़ा, वियोग श्रृंगार बाद में पढ़ते हैं, नहीं तो ज़्यादा हो जाएगा। तो आप लोगों तो ये चीज़ें आप लोग नोट डाउन कर लेना। संयोग श्रृंगार के कुछ उदाहरण हैं, संयोग श्रृंगार किसे कहते हैं और श्रृंगार रस किसे कहते हैं, और अस्थाई भाव। ये अस्थाई भाव सबको याद होना चाहिए, क्योंकि परीक्षा में टेंथ वालों के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, यही पूछा जाता है कि इसका अस्थाई भाव क्या है। और श्रृंगार रस की परिभाषा भी याद कर लेना आप लोग, क्योंकि ये भी बहुत पूछा गया है। तो आप लोग क्या मतलब आप लोगों को ये चीज़ें क्या, ये ये वाली लाइन बहुत अच्छे से याद करना है, ये इतना, ये ये, क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट है। उसमें पूछेगा कि श्रृंगार रस अथवा या कोई दे देगा, इनमें से किसी एक का अस्थायी भाव सहित उदाहरण लिखना रहेगा। तो ये आपका दो या चार नंबर का आएगा, तो आप अच्छे से इसको पढ़ लीजिएगा। और अब अगली वीडियोज हमारी धनुष भंग अभी चल रहा था, अभी अपलोड हो जाएगी, आप लोग अच्छे से प्लेलिस्ट डाल दी जाएगी, आप लोग अच्छे से पढ़िए, अच्छा नंबर अचीव करिए, और हमारे चैनल का भी नाम हो, आप लोगों का भी नाम हो, और आपके अभिभावकों का भी नाम हो।
धन्यवाद।